हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए urad dal की बिल्कुल नई सी रेसिपी लेकर आई हूँ। आप अपने तरीके से बनाते होंगे, एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, urad dal ki sabji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिएगा, मैंने ये एक कटोरी urad dal लिया है, इसको मैंने 3 से 4 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। तो अब इस तरीके से मैं इसके सारे छिकलों को उतार लूँगी। तो देखिएगा, अगर हम इस तरीके से छिकलों को रगड़ेंगे तो जो छिकल जो है वो इस तरीके से ऊपर आ जाते हैं। तो देखिएगा, मैंने पूरी daal को साफ़ कर लिया है, छिकल उतार लिए हैं। तो आप इन छिकलों को फेंकिएगा मत, आप इनको गाय को दे सकते हैं खाने के लिए। तो देखिएगा, मैंने इसके सारे छिलकों को उतार दिया है। तो मैंने एक कढ़ाई ले ली नॉन स्टिक, जिसमें मैं 3 से 4 चम्मच जो है सरसों का तेल ऐड कर दूँगी। तेल जो है गर्म हो चुका है, इसमें मैं आधा चम्मच जीरा ऐड कर दूँगी। ये मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है, इसको मैंने पीस लिया है, 2-2 चम्मच मैंने इसके अंदर वो ऐड कर दिया है। अब हम इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो प्लीज़ से प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो देखिएगा, जो अदरक और लहसुन का पेस्ट है वो अच्छी तरीके से भुन चुका है। ये मैंने 3 प्याज, मीडियम प्याजों का पेस्ट लिया है। अब मैं इसको भी इसके अंदर डाल के अच्छे तरीके से भून लूँगी जब तक ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो चलिएगा, अब मैं इसको लेट लगा के अच्छी तरीके से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भून लेती हूँ 2 से 3 मिनट के लिए। तो देखिएगा, मसाला जो है, मतलब जो प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो अच्छी तरीके से भुन चुका है। तो चलिएगा, हम इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं। तो मैंने ये आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है, नमक मैंने इसके अंदर स्वाद अनुसार ऐड कर दिया है, आधा चम्मच मैंने इसके अंदर हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है, 2 चम्मच मैं इसके अंदर बड़े 2 चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दूँगी क्योंकि धनिया पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो चलिएगा, बिना पानी डाले इसको अच्छी तरीके से भून लेते हैं खुशबू आने तक, ताकि अच्छे से मसाले जो हैं अच्छे तरीके से भुन जाएँ। तो चलिएगा, मैंने तीन बड़े टमाटरों की प्यूरी बना के रखी है और मैंने ये भी इसके अंदर ऐड कर दी है। आप चाहें तो टमाटरों को काट के भी डाल सकते हैं, पर टमाटर काटने के बाद ये बहुत टाइम लगा था, मतलब टमाटर पकने में काफ़ी टाइम लगाते हैं, तो इसलिए मैंने प्यूरी बना ली थी। तो चलिएगा, हम इसको भी अच्छे तरीके से भून लेते हैं जब तक कि तेल और मसाला बिल्कुल अलग अलग नहीं हो जाता है। तो देखिएगा, तेल और मसाला बिल्कुल अलग हो गया है, तेल ऊपर आ गया है सतह के। तो चलिएगा, अब हम इसको अच्छे तरीके से भूनने के बाद जो हमने daal जो जिसके छिक्कल उतार के रखे हैं, अब हम इसके अंदर ये ऐड कर देंगे। तो चलिएगा, अब हम इसको अच्छे तरीके से मिला लेते हैं।
यकीन मानिएगा, ये जो दाल मैं आप आज रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार अपने घर पे बनाकर ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे ब्रेकफास्ट में या फिर लंच डिनर में किसी में बना के तैयार कर सकते हैं। इस तरीके की दाल शायद आपने आज से पहले कभी नहीं देखी होगी। तो चलिएगा, मैं इसी तरीके से बिना पानी डाले थोड़ी देर के लिए दाल को भून लिया है। अब मैं इसके अंदर 1 से 1.5 गिलास पानी डाल दूँगी। तो चलिएगा, थोड़ा सा चलाने के बाद अब हम इसको लीड से ढक देते हैं 8 से 10 मिनट के लिए, जब तक कि दाल गल नहीं जाती है। आप बीच बीच में देखते रहना 5 से 5 मिनट के बाद। तो देखिएगा, दाल जो है वो अच्छी तरीके से पक चुकी है और कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है देखने में। तो चलिएगा, एक मुट्ठी मैं इसके अंदर हरा धनिया ऐड कर देती हूँ, क्योंकि हरा धनिया से इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो चलिएगा, हरा धनिया ऐड करने के बाद अब हम इसको चला देते हैं अच्छी तरीके से। तो चलिएगा, अब मैंने इसको अच्छी तरीके से चला दिया है। अब आप इसको रोटी के साथ, नान के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही लाजवाब लगती है। तो चलिएगा, ढक देते हैं। तो देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी मज़ेदार सी हमारी जो उड़द दाल की रेसिपी है बिल्कुल नए तरीके से बन के तैयार हो चुकी है। आप इसको एंजॉय कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसी बनी है। आप अपने घर पे ज़रूर से ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। एकदम मज़ेदार सी लाजवाब सी रेसिपी है। तो चलिएगा, मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए bye bye and take care.